Hello everyone, welcome back to my channel. और आज का टॉपिक है DRIVES में CHOKE का क्या फंक्शन है, CHOKE क्यों यूज़ करते हैं। तो इस चीज़ को समझने के लिए मैंने एक पावर सर्किट का एग्जाम्पल लिया है। तो ये SIEMENS DRIVE का पावर सर्किट डायग्राम है। तो इसको पहले एक ओवरव्यू देख लेते हैं। सबसे पहले है incoming connection. Incoming connection directly feed कर रहा है CHOKE को इन सीरीज़। तो जो भी लाइन है in series with the choke, और CHOKE का जो आउटपुट है वो ड्राइव को जाएगा। तो सिंस ये स्टार्टिंग में ही है, इनपुट में है, तो इसको INPUT CHOKE बोलेंगे। नेक्स्ट है ड्राइव, जो कि AC to DC and back DC to AC convert करता है, जो इसका फंक्शन है। सो ड्राइव पे एक अलग से वीडियो रहेगा, तो you can subscribe the channel कि जब भी वो वीडियो मैं अपलोड करूँ आपको पता चले। नेक्स्ट है ड्राइव का जो आउटपुट है वो वापस से एक और CHOKE को फीड करेगा, वो एक और CHOKE की इन सीरीज में रहेगा। तो this is the OUTPUT CHOKE, क्योंकि ये ड्राइव के आउटपुट में है, and this is INPUT CHOKE because ये ड्राइव के इनपुट में यूज़ किया गया है। तो ड्राइव को रेफरेंस लेके इनपुट एंड आउटपुट बेसिकली उसको सेपरेट करता है। नेक्स्ट जो ड्राइव का OUTPUT CHOKE है that is also in series, वो फिट करेगा पावर कॉन्टैक्टर को और पावर कॉन्टैक्टर फाइनली जाएगा मोटर को। सो ये चीज़ है। तो इसी चीज़ को मैंने एक थोड़े से बड़े फोटो के लिए इधर बना के रखा है। ओके, अब स्टार्ट करते हैं कि CHOKE है क्या। तो CHOKE is nothing but you know, अगर एक केबल को कॉइल की तरह अगर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो ये CHOKE बन जाता है, that is inductor. और इंडक्टर का एक ही फंक्शन है जो कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसको मैग्नेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करना और अपने अंदर स्टोर करना। बट इन बट जब ड्राइव के रेफरेंस में लेते हैं तो थोड़ा सा वास्ट हो जाता है कि CHOKE का फंक्शन आता है यहाँ पे, जो हाई FREQUENCY सिग्नल्स हैं, हाई FREQUENCY सिग्नल्स उसको कट करना है, और जो भी लो FREQUENCY या फिर जितना रिक्वायर्ड FREQUENCY है या फिर डीसी सिग्नल्स है उसको पास करवाना है अपने सिस्टम के थ्रू। तो यहाँ पे CHOKE ये काम करता है, हाई FREQUENCY को कट करेगा। जैसे कि CHOKE है, CHOKE का मतलब ही हुआ कि like you know like suppress करना, दबाना। तो हाई FREQUENCY को दबा के जो लो FREQUENCY है उसको पास करवाएगा अपने थ्रू। अब ये हाई FREQUENCY सिग्नल जनरेट कैसे होते हैं? ओके, तो सिंस हमें पता है ड्राइव जो है, जो ये पार्ट है, वो इसका जो कंस्ट्रक्शन होता है, जो जो कंपोनेंट होते हैं they are non linear, non linear. Okay, लिख देता हूँ यहाँ पे नॉन लीनियर। लो नॉन लीनियर का मतलब इसमें बहुत से सेमीकंडक्टर्स मटेरियल यूज होते हैं, like IGBT, insulated gate bipolar transistor, जो कि मेन कंपोनेंट है ड्राइव का। अदर देन दैट डायोड्स भी यूज होता है रेक्टिफिकेशन के लिए, देन कैपेसिटेंस भी यूज करते हैं बीच में उसके फिल्ट्रेशन के लिए। Okay, since non linear load आया तो नॉन लीनियर लोड होने के चलते जो बेस FREQUENCY है, बेस FREQUENCY जो हमारा 50 हर्ट्ज है, वो बेस FREQUENCY सेम नहीं रहेगा, उसमें odd and even FREQUENCY add होते हैं and that lead to harmonics.
harmonics. तो सिंस बिकॉज ऑफ harmonics और line distortion, input line distortion जो कि ड्राइव को अफेक्ट कर सकता है, तो इस दोनों फैक्टर के चलते, एक तो harmonics हो गया ये, और एक जो दूसरा फैक्टर है वो हो गया लाइन डिस्टॉर्शन, लाइन डिस्टॉर्शन या डिस्टर्बेंस, एक पहला ये, दूसरा ये लाइन डिस्टर्बेंस। तो ये दोनों बहुत ही क्रिटिकल इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसके चलते हम लोग को CHOKE यूज करना पड़ता है। सो ओके, इस दोनों पॉइंट पे आते हैं। पहला है लाइन डिस्टर्बेंस पे आते हैं, क्योंकि ये चीज़ INPUT CHOKE के साथ कनेक्टेड है। जो लाइन डिस्टर्बेंस है वो INPUT CHOKE के साथ कनेक्टेड है। ओके, अब लाइन डिस्टर्बेंस सिंस जो हमारा ये मेन इनकमिंग है वो बहुत अलग-अलग प्लेसेस से आता है, बहुत लाइक उसके साथ incoming connection like you know P M C C, M C C सब के साथ कनेक्टेड रहता है। और अगर कहीं पे फॉल्ट हुआ तो एक peak voltage, peak current generate हो सकता है, एक सर्ज वोल्टेज टाइप का कुछ जनरेट हो सकता है। तो उस चीज़ को सप्रेस करने के लिए वो चीज़, वो चीज़ जो भी पीक वोल्टेज है या फिर पीक करंट है वो डायरेक्टली ड्राइव को फेड ना करे, ड्राइव को डिस्टर्ब हैम्पर ना करे, तो वहाँ पे CHOKE का फंक्शन काम आता है। जो भी पीक या फिर सडन वोल्टेज करंट रहेगा, जो भी डिस्टॉर्शन रहेगा, उसको रिड्यूस करेगा। रिड्यूस करने के बाद वो ड्राइव तक जाएगा। अगर CHOKE नहीं है तो वो चीज़ जो भी पीक वोल्टेज है, पीक करंट है, पीक वैल्यू है, वो ड्राइव में अगर डायरेक्टली गया तो ड्राइव जो कि बहुत ही कॉस्टली होता है उसको डिस्टर्ब करेगा, उसको ख़राब करेगा। तो ये हमारा कवर हो गया, लाइन डिस्टॉर्शन से बचाने के लिए INPUT CHOKE का यूज़ होता है। नेक्स्ट है OUTPUT CHOKE क्यों यूज़ करते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया ड्राइव का जो आउटपुट है वो नॉन लीनियर रहेगा बिकॉज ऑफ द कंपोनेंट जो इसमें यूज़ होता है। अब इसके चलते क्या है, सिंस नॉन लीनियर है तो harmonics जो कि डिस्टर्ब करेगा, जो कि मोटर तक जाएगा, जो भी सिग्नल्स हैं, वोल्टेज सिग्नल्स और करंट सिग्नल्स, तो harmonics के चलते क्या होता है कि एक एक बार थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है, लाइक you नो, जो भी वोल्टेज है या फिर करंट, करंट का जो वैल्यू है वो वैरी होता है। तो उस चीज़ को सप्रेस करने के लिए OUTPUT CHOKE रहेगा। ऑल्सो OUTPUT CHOKE एक तो ये हो गया जो harmonics है, डिस्टर्बेंस है, वो डायरेक्टली मोटर तक ना जाए एंड उस, उस फैक्टर को, उस इम्पैक्ट को रिड्यूस करता है। देन सिंस लेंथ ज़्यादा है, यू नो लाइक ड्राइव से हमारा मोटर जो है और ड्राइव जो है वो एक ही लोकेशन पे तो रहेगा नहीं, लोकेशन काफ़ी दूर दूर रहता है। मैंने जस्ट एन एग्जांपल 300 मीटर्स लिया है, लाइक 300 मीटर्स से ज़्यादा अगर हुआ केबल का length, drive, drive and motor का डिस्टेंस 300 मीटर से ज़्यादा, तो इन दैट केस केबल और ग्राउंड अपने बीच एक कैपेसिटेंस बनाएगा, दैट इज ट्रू। इस दोनों में लाइक जस्ट एन एग्जांपल मैंने यहाँ पे दो डायग्राम दिया है कैपेसिटेंस का। तो ये जो कैपेसिटेंस इफेक्ट जनरेट हो रहा है In between drive and motor उसको मिनिमाइज करने के लिए OUTPUT CHOKE लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सिंस हमने सीमेंस का ड्राइंग लिया है जिसमें आउटपुट एंड इनपुट दोनों हैं, बट इन अदर केसेस अगर या फिर छोटा कैपेसिटेंस, छोटा आ, कम वैल्यू का ड्राइव है, कम रेटिंग का ड्राइव है, तो in that case output choke, input choke को हम लोग एलिमिनेट भी कर सकते हैं, बट OUTPUT CHOKE रहना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। INPUT CHOKE हटा सकते हैं इन केस का जो इनकमिंग सप्लाई है वो बहुत स्टेबल है, तो INPUT CHOKE उतना वेल इंपॉर्टेंट नहीं है, बट OUTPUT CHOKE बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी यहाँ पे हीट जनरेट होगा वो सबको मिनिमाइज करेगा आपका OUTPUT CHOKE, कैपेसिटेंस इफेक्ट हटा, हटाएगा और जो भी एक्स्ट्रा लॉसेज हैं, एक्स्ट्रा जो भी हीटिंग का चांसेस है, फायर का चांसेस है, उसको बहुत हद तक मिनिमाइज करता है OUTPUT CHOKE. तो ये दोनों फंक्शन थे इनपुट के एंड OUTPUT CHOKE के। होप आपको कुछ पता चला होगा इस वीडियो वीडियो के थ्रू। सो और भी नेक्स्ट वीडियोस आ रहे हैं, बेसिकली ड्राइव के ऊपर ही रहेंगे, ड्राइव कौन कौन से मोड पे काम करता है, harmonics के ऊपर रहेगा। So please subscribe the channel. Thank you so much.